राहुल जी ने किया, उसने bjp को एक एक गांव में एक्सपोज किया।
उसमें किस तरीके से आप लोग bjp को पराजित करेंगे, चुनाव हराएंगे?
जरूर ये बार bjp हारेगी। करप्शन सब स्टेट में, स्पेशली bjp स्टेट में बहुत बड़ा।
नमस्कार, news1today में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ आकाश शुक्ला। मेरे साथ इस वक्त Goa के सबसे चर्चित नेता व अभी लोकसभा में सांसद Francisco Sardinha सर मौजूद है। आपको बता दें सर के बारे में, Goa के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं सर और वर्तमान में लोकसभा सांसद है वहाँ से। सर बहुत बहुत स्वागत है आप। सर अभी वर्तमान में आपने देखा कल राहुल गांधी की सदस्यता जो है बहाल हो गई। लोकसभा अध्यक्ष ने उनकी सदस्यता को बहाल कर दिया। 136 दिन बाद वापस वो फिर लोकसभा में आए और उन्होंने अपना शुरुआत किया। क्या कहेंगे?
सब भारत लोगों को इतना अच्छा लगा कि एमपीज भी हम लोग इतना खुशी थे। सुबह हम लोगों ने राहुल जी को welcome किया यानी हाउस में भी हमने सब ओपोजिशन ने उसको welcome किया। वो एक जो किया उसने जो गलत जो किया था उसका whatever is right, we are happy with the Supreme Court for staying that order. And अभी और एक बात, वो वापस आकर जो सभी इतने बार और इतने टाइम उसने bjp को एक्सपोज किया, अभी नो कॉन्फिडेंस मोशन में ज़रूर वो और एक बात सब कुछ लाकर जो कुछ कुछ किया है वो उसको एक्सपोज करेगा।
सर राहुल गांधी के दोबारा संसद में आने से आप कितना मजबूत समझ रहे हैं विपक्ष को, जो bjp का विपक्ष है यानी या congress party, अन्य पार्टियां कितनी ज़्यादा मजबूत हो गई राहुल गांधी जी के दोबारा लोकसभा अंदर आने में?
बहुत मजबूत हुआ वो, क्योंकि मजबूत होने वाला था, इसलिए उस लोगों ने वो कुछ बनाकर उसको जेल वो बाहर निकला था, सब कुछ किया था। क्योंकि वो भारत जोड़ो जब राहुल जी ने किया, उसने bjp को एक एक गांव में एक्सपोज किया। कैसे वो बड़े लोग उसको सब देकर और बड़ा किया है, यानी हाँ कैसे हमारा जो पुअर लोग है उसको कैसे और नीचे लाए है। इतना टैक्स गया, जॉब नहीं है, सबको प्राइवेटाइज किया। सो वो सब bjp को राहुल जी ने एक्सपोज किया है।
सर आप क्या मानते हैं वर्तमान में जो विपक्ष की यूनिटी हुई, एकता हुई, इंडिया जो बनाया गया है, गठबंधन हुआ है, उसको आप किस कदर से देख रहे हैं? आपको क्या लगता है कि जो 2024 का चुनाव होने वाला है उसमें किस तरीके से आप लोग bjp को पराजित करेंगे, चुनाव हराएंगे?
जरूर ये बार bjp हारेगी। क्या होता है, ऐसा कभी नहीं हुआ था। सब अपक्ष है, ओपोजिशन they have United now. अभी चार प्रांतों में इलेक्शन है, वहाँ देखेंगे, वहाँ लोग दिखाएंगे जो जो कर्नाटका हुआ है वहाँ वो ही होने वाला है। बाद में जो थोड़ा लोग अभी तक आंखें नहीं खोला, वो आंखें खोलेंगे एंड देखेंगे कैसा वो सरकार है। सिर्फ वो बोलते हैं, कुछ भी नहीं करते।
सर, एक सबसे बड़ा मुद्दा आप देख रहे होंगे, तीन मई से मणिपुर की घटना लगातार चल रही है। मणिपुर लगातार जल रहा है, नफरत की आग में जल रहा है। सैकड़ों लोग जो हैं अपनी जान गंवा चुके हैं, कई हजार लोग बेघर हो चुके हैं। सरकार अभी भी वही पुराना जो उनका एक राग है उसको अलाप रही है, कह रही है कि हम ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन तीन मई से अभी तक कुछ ठीक नहीं हुआ। डबल इंजन की सरकार चल रही है, बीरेन सिंह इधर प्रधानमंत्री मोदी, डबल इंजन मिलके भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। क्या कहेंगे इस पे?
वो डबल इंजन बोलते हैं, पुनः उसका दोनों इंजन बंद है, उसका कुछ भी नहीं चलता है। सी मणिपुर हुआ, सब लोगों ने जब वो वायरल हुआ, उसने बाद में आंखें खोला। कहाँ भी हो सकता है, इतना ज़्यादा नहीं, परंतु बुरा लोग होते हैं सब जगह पर। सरकार वो जब एक बार हुआ, बाद में आंखें खोल कर रखना मांगता है। दूसरा बड़ा चीज़, मोस्ट इम्पोर्टेंट, जो बुरा किया उसको छिटकानी देना, बाद में पनिश करना, वो सरकार का कर्तव्य है, वो नहीं किया। सेवेंटी दिन तक वो उसका एफआईआर नहीं था, कुछ भी नहीं किया। जब वायरल हुआ, वो दो औरत को एक्सपोज के उन लोगों ने लिया, परंतु उसका भाई एंड पिताजी को मर्डर किया। और सब कुछ करने के बाद सरकार आंखें नहीं खोलती हैं। हमारा अमित शाह दो बार गया था, क्या किया उसने? सो इसलिए बोलता हूँ, एक एक बार तो ये लोग बोलते हैं कि सरकार का सरकार का सहकार था उस लोगों को करने के लिए, ऐसा लोग वो प्रिजम्पशन करते हैं। सो इसलिए जो हुआ बुरा हुआ, परंतु उससे ज़्यादा बुरा हुआ कि एक्शन नहीं लिया।
सर, बुरा हुआ, लेकिन इस बुरे में एक वहाँ के सिटिंग एमएलए हैं, इसके पिछले कार्यकाल में मंत्री थे, पैरालाइज हो चुके हैं वो। उनका आरोप है, उनके परिवार वालों का आरोप है कि सरकार उनका किसी प्रकार से मदद नहीं कर रही। इतना तक आरोप है कि सरकार का कोई बड़ा नेता उनसे मिलने तक नहीं आया। वो भी वर्तमान में दिल्ली में मौजूद हैं, दिल्ली अपने घर पे हैं, और उसके बाद भी जानने के बाद उनका आरोप है, उनकी फैमिली का भी है कि कोई मिलने नहीं आया, bjp का कोई नेता मिलने नहीं आया, बड़ा नेता।
Is a surprise, मुझे मैं सुन नहीं सकता हूँ, क्योंकि हुआ बाद में नेता जाना मांगता था, प्लस को, कोई खर्च जो आएगा वो स्टेट गवर्नमेंट नहीं है तो सेंट्रल गवर्नमेंट करना मांगता है, क्योंकि उसको इतना अभी खर्च लगेगा। He has to be, he has to improve and again be Healthy man, that is very important.
Sir मेरा आखिरी सवाल है, पहले की राजनीति और अब की राजनीति में क्या अंतर आप देख रहे हैं? क्योंकि आपसे ज़्यादा राजनीति के बारे में कोई जानकारी नहीं रखता जितना हम देख रहे हैं सर। आप मुख्यमंत्री से लेकर आपके पास लोकसभा सांसद तक का पूरा वो चीज़ें जिम्मेदारी रहा है, आपने पूरा विधानसभा और लोकसभा दोनों चीज़ों को बारीकी से देखा है, कैसे देख रहे हैं आपकी राजनीति तो पहले की राजनीति को?
एक चीज मैंने देखा, करप्शन सब स्टेट में, स्पेशली bjp स्टेट में बहुत बढ़ा, बढ़ाया, it has increased. इसलिए क्या हुआ कर्नाटका में, they have, uh, defeated them, 40% they were taking. Goa में भी ऐसा ही होता है। वो बोलते हैं केंद्र सरकार जीरो करप्शन, जीरो करप्शन कभी नहीं हो सकता, मिनिमाइज करप्शन। थोड़ा लोग बोलते हैं अभी जीरो करप्शन नहीं, हीरो करप्शन बनाया। कम तुम जाता है वहां पैसे नहीं दे देगा, तुम्हारा काम आगे नहीं जाता है। सो इसलिए मैं बोलता हूं लोग जीरो करप्शन वो नहीं एक्सपेक्ट करते हैं, वो सिर्फ वो बोलना है, परंतु मिनिमम करप्शन एंड दूसरा चीज efficiency of the government. We want efficient government everywhere. Things have to move. Now see, महंगाई कहाँ पहुंचा, सब बहुत, मैं एक एक बार किसी के पास पूछता हूँ, अभी वो फ्री इतना दिया इतना दिया, वो चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर सब लोग बोलते हैं तुमको कुछ मिला नहीं सर, अभी तक कुछ भी नहीं मिला, तेल इतना महंगा और कुछ इतना महंगा, बाहर कुछ लेने को जाएगा सब पर टैक्स। अभी एम्प्लॉयमेंट जो पहला हमारा सरकार था स्टेट में, यहाँ में हमें बहुत नौकरी देते थे, वो लोगों का वो एक्सपेक्टेशन है, कोई फेवर नहीं करता है। परंतु अभी क्या देखा है, सब प्राइवेटाइज, सब ऑन, uh, this daily wages और कुछ, यानी वो जॉब जो लोग दे आर एक्सपेक्टिंग, वो एक्सपेक्टेशन वो साइड में रखकर वो सिर्फ वो प्राइवेट को देते हैं। वो क्या है? सो वो बंद कर कर लोगों का एक्सपेक्टेशन, और कोई गवर्नमेंट हो सकता है, we are not concern who is the government. People expect now education has gone up, everybody is educated, so they expect jobs. अभी नहीं करते हैं वो सरकार।
सर ये थोड़ा सा एक मैं इसको ऐड कर देता हूँ सवाल को। अपने यहाँ वर्तमान की जो स्थिति आप देख रहे हैं, अगर एग्जाम्पल के रूप में हम टमाटर ले लेते हैं सब्जी में, तीन सौ रुपये से ज़्यादा बिक रहा है एक किलो, लेकिन पाकिस्तान में सौ डेढ़ सौ बिक रहा है। पाकिस्तान को ज़्यादा दिखाया जाता है कि उनके यहाँ डेढ़ सौ पहुँच रहा है, हमारे यहाँ की हालत तीन सौ चार सौ पहुँच चुका है। रोजगार की जैसे आपने जिक्र किया सर, कहीं बचा नहीं है, महंगाई आप खुद देख रहे हैं। उसके बाद जो अपने देश की जो बड़े बड़े मीडिया चैनल्स हैं वो केवल दिन रात पाकिस्तान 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 कर रहे हैं, भारत की हालत पे तो कोई चिंता ही नहीं कर रहे हैं सर, क्या कहेंगे इसके बारे में?
हमको पाकिस्तान का हमको क्या ज़रूरत, हमको वो नहीं चाहिए, छोड़ दो उस लोगों को, हम भारत का लोगों का सोचेंगे। अभी ऐसा होता है, many thing depend on vagaries of nature. ज़्यादा बारिश हुआ, कुछ होता है, ऐसा हो सकता है, परंतु सरकार का एफिशिएंसी कहाँ रहता है? जल्दी कहाँ से लाना, इंपोर्ट करना, कुछ भी करना, यानी दो जो प्राइस जो है वो बैलेंस करना। इतना तीन सौ जो अभी वेजिटेबल वेजिटेरियन लोग जो है वो कैसा जिएंगे? Two fifty, three hundred kilo. So that's why I say this government is inefficient. They only talk. Immediately, they should find out, tie up and bring from somewhere else or even from our own country or where this uh, rain has not affected. वहां से लाकर प्राइस स्टेबलाइज करना मांगता है, वो नहीं किया। So this only shows the inefficiency of the government.
Sir ने जो बड़े बड़े भारत के अनेक अनेक मुद्दे हैं उस पर पूरा विस्तार पूर्वक समझाया। राजनीति में अच्छी समझ रखते हैं, जानकारी रखते हैं, शायद आपको इतना अच्छा चीज़ बारीकी से कोई और नहीं समझा सकता। दिल्ली से आकाश शुक्ला की रिपोर्ट।